हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि हम बिहार में रेलवे लाइन पर ट्रेनों की स्पीड को देखें तो हमारे बिहार में जो ट्रेनों की स्पीड है वो काफ़ी अच्छी हो चुकी है। जो मुख्य रेल लाइन है जो कि दिल्ली हावड़ा का है, जो कि बिहार होके जाता है, इस पर अभी ट्रेनों की स्पीड 130 हो चुकी है। इसके अलावा जो बाकी के रेलवे लाइन है बिहार में, वहाँ पे 110 की स्पीड है और जो कुछ मात्र रेलवे लाइन है वहाँ पे अभी ट्रेनों की स्पीड 100 की है। लेकिन दोस्तों, हमारी भारतीय रेलवे जो ट्रेनों की स्पीड है इस पर बढ़ाने इसे बढ़ाने के लिए काम कर रही है। लेकिन दोस्तों, इसे बढ़ाने के साथ ही साथ यहाँ पे रेलवे को सुरक्षा पे ही ध्यान देना होगा। और दोस्तों, यहाँ पे सुरक्षा के कारण ही कल के दिन एक बड़ा हादसा हुआ है। दोस्तों, क्या यह हादसा हुआ, आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले वीडियो करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कुछ भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम इस घटना की बात करें तो ये हुई है वह मुजफ्फरपुर जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन के साथ। ट्रेन नंबर है one two five two four, new Delhi से न्यू जलपाईगुड़ी को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन के साथ। दोस्तों, होता यूँ है कि कल दिन में करीब पाँच घंटे लेट यह ट्रेन पहुंचती है हाजीपुर रेलवे स्टेशन दिन के करीब डेढ़ बजे, और डेढ़ बजे बजे पहुंचने के बाद पाँच मिनट रुकने के बाद ये ट्रेन मुजफ्फरपुर के लिए खुलती है। लेकिन दोस्तों, मुजफ्फरपुर से खुलने के बाद जब ये ट्रेन भगवानपुर रेलवे स्टेशन को क्रॉस करती है अपनी फुल स्पीड यानी कि 110 की स्पीड में दोस्तों क्रॉस करने के बाद एकाएक इस ट्रेन के सामने एक नील गाय आ जाती है। दोस्तों, जैसे ही यहाँ पे ट्रेन के ड्राइवर नील गाय को देखते हैं वो तुरंत ही इमरजेंसी ब्रेक को अप्लाई करते हैं। दोस्तों, एकाएक इमरजेंसी ब्रेक लगने के कारण कई सारे जो यात्री है वो चोटिल हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे ट्रेन की टक्कर नील गाय से सुनिश्चित थी और टक्कर होती भी है। दोस्तों, जैसे ही यहाँ पे टक्कर होती है नील गाय के जो पार्ट्स थे वो ट्रेन में जुड़ जाते हैं और ट्रेन किसी तरीके से रुकती है। दोस्तों, जैसे ही ट्रेन रुकती है ट्रेन के ड्राइवर हाजीपुर जंक्शन को इसकी सूचना देते हैं, जहां से रेलवे की एक टीम पहुंचती है और तब जाके गाय को ट्रेन से अलग किया जाता है। तब जाके जो ट्रेन है वो मुजफ्फरपुर जंक्शन पे आती है करीब तीस मिनट रुकने के बाद, और मुजफ्फरपुर जंक्शन में एक बार फिर से इस ट्रेन की सफाई की जाती है, इस ट्रेन के इंजन की, तब जाके ट्रेन जो है वो न्यू जलपाईगुड़ी जा पाती है। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरा स्लिप्स नहीं मिलेंगे फिर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।